लोगों को फुटबॉल खेलने का चौक होता है तो कुछ मार्शल आर्ट साधी करते हैं इन खेलों में कई बार चोट लग जाती है जिसका ट्रीटमेंट करवाना बहुत महेंगा होता है स्पोर्ट्स इंजिरी होने से करियर भी दाउं पर लग जाता है क्योंकि वह आगे खेल को कंटीनियू नहीं कर पाते हैं अगर मैदान में खेल के दोरान उन्हें चोट लग जाती है ऐसे में कुछ एतियात खिलाडियों को बरतनी चाहिए काफी कॉंट होती है वेदर में अफ़कोस अगर ठंड के मौसा में आप बोलें तो मसल्स और डॉइंट's की इंजिरी ठोड़ी बढ़ जाती है रीजन उसका यह होता है आप कही न कहीं बोले कि आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है या जो ब्लड फ्लो है तो मुझल में वह एक्टर से टाइपनेस करना शुरू कर देता है और इंजिरी होने के चांसे बढ़ जाते हैं ओवरॉल इनसे बचाओं का सबसे बढ़िया तरीका यह रहता है कि कभी भी आप कोई भी आक्शन में आप आ रहे हैं स्पोर्ट के लिए जा रहे हैं तो आप सबसे पहले प्रॉपर वाम-प करें वाम-प करने का टाइम कम से कम 15-20 मिनिट दें उसके बाद आपको जो ट्रेन क करनी है उसका एक थोड़ा सा रिहर्स कर ले इन फॉर्म आफ उन आक्शन को रिपीट कर ले वाम-प के दौरानी हलकी सी आप स्ट्रेचिंग पहले भी कर सकते हैं डिपेंडिंग गेम टू गेम के उपर निर्भर करता है इन सब करने के बाद अगर आप गेम में या प्राक् सबस्क्रम दे रहे हैं वो भी बहुत होता है अपको बहुत जादा लोड एक बार में आहीं देने होता है है स्पोर्ट में स्पेशली अगर ःगार थीरे अपना दो बढ़ाते हैं तो आप इंजीरी से बच सकते हैं जियmerce अगर आपको पेन की इंटेंसिटी बढ़ती जारी है तो डेफिनेटली आपको गेम को रोक के आपको उसको उचित जगा पे दिखा के उसका उपचार लेना जरूरी होता है अगर आपको मसल्स और जॉइंट का पेन है तो आप कहीं पे भी आगर आपका स्पोर्ट्स मेडिसन का क्लीनिक है आपके इसपी जगा सकते हैं को तो बहुत सारे औरच का बढुलते हैं उनका इस्तेमाल किया जा शकता है तो इन सब चीज़ों का अगर आप टाइमली स्टार्ट करते हो तो अल्टिमिटली आपको ओवराल बेनिफिट रहता है और आपकी रिकवरी फास्टर होती है लोकल 18 के लिए दहरदून से हिना आजमिक रिपोर्ट